आज लॉर्ड बॉबी देओल का जन्मदिन है। जी हाँ, वही बॉबी देओल जिनके जलवे को एनिमल मूवी में जब लोगों ने पांच मिनट देखा तो लोगों ने कहा यार ये आदमी खास है, ये जो स्वैग है, ये जो चार्म है, ये लॉर्ड बॉबी देओल का हो सकता है। एक्टर बॉबी देओल आज 55 साल के हो गए। पिछले साल बॉबी को अपने करियर की सबसे बड़ी सफलता मिली और एनिमल के जरिए 28 साल के अपने करियर में पहली ब्लॉकबस्टर नसीब हुई। हालांकि इस फिल्म में बॉबी देओल का किरदार जो था वो बहुत छोटा था, नेगेटिव था, लेकिन इसके बावजूद अगर रणबीर कपूर के बाद इस फिल्म में लोगों ने सबसे ज्यादा किसी को नोटिस किया, अप्रिशिएट किया या जिस पे रील्स बने या मीम्स बने तो वो बॉबी देओल थे। और शायद यही वजह है कि फिल्म इंडस्ट्री अब बॉबी देओल को हाथों हाथ ले रही है और बॉबी देओल के पास बॉलीवुड से लेकर साउथ इंडस्ट्री और ओटीटी से जुड़े कई बड़े प्रोजेक्ट्स हैं। हमें लगा कि बॉबी देओल के बारे में तो आपको बताएं ही बताएं, साथ ही ये बता दें कि बॉबी देओल की कौन-कौन सी फिल्में हैं वो आने वाली हैं और ये आपके लिए जानना जरूरी है क्योंकि आपको एक्साइटमेंट इसी को लेकर होगी। तो बॉबी देओल एनिमल 2 में आ रहे हैं। फिल्म एनिमल में बॉबी देओल के किरदार अबरार की मौत हो गई थी, लेकिन इतना पॉपुलर हो गया कि खबर आई है कि जबरदस्ती मेकर्स जो है वो एनिमल 2 में बॉबी देओल के रोल को फिट करना चाहते हैं। और खबर यह भी है कि इस बार जो बॉबी देओल का रोल होगा वो पहली वाली एनिमल से कहीं ज्यादा बड़ा, कहीं ज्यादा स्वैग वाला, कहीं ज्यादा दमदार होगा। तो ये अपने आप में एक बहुत अच्छी खबर है कि बॉबी देओल आपको एनिमल 2 में नजर आएंगे, है ना कमाल की बात। आ, एक और इस उनकी फिल्म आ रही है Kanguva. बॉबी देओल को लेकर कहा जा रहा है कि इस फिल्म के जरिए तमिल में डेब्यू कर रहे हैं। फिल्म में साउथ स्टार सूर्या जो है मेन लीड में है, जबकि बॉबी देओल का इसमें एक भारी भरकम विलन का दिखाया गया है। बॉबी ने इस रोल के बारे में एक इंटरव्यू में कहा भी था कि फिल्म में आ, उनका सीन जो है वो बहुत खतरनाक है और माना जा रहा है कि 2024 के एंड में ये फिल्म रिलीज होगी और एक बड़ी फिल्म होगी साउथ की, जिसको लेकर काफी एक्साइटमेंट हमारी आपकी बनी रहेगी। फिर बॉबी की एक फिल्म आ रही है एनबीके 109। ये भी एक तेलुगु फिल्म है जिसमें बॉबी विलन के तौर पर नजर आएंगे और इसमें वेटरन एक्टर बालकृष्ण की 109वीं फिल्म है। फिल्म की शूटिंग पिछले साल नवंबर में ही शुरू कर दी गई थी। देन बॉबी का एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट आश्रम सीजन 4 आने वाला है। अगर आपने आश्रम के तीनों सीजन देखे हैं तो आपको बताने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर आपने नहीं देखे हैं तो आपको बता दें कि एनिमल से पहले बॉबी देओल के करियर को आश्रम वेब सीरीज में नया जीवन दान मिला था और इस सीरीज से अब तक 3 सीजन आ गए हैं। चौथा सीजन 2024 में रिलीज होगा। सीरीज में बाबा निराला के किरदार को बॉबी ने निभाया था और उसे काफी ज्यादा पसंद किया गया था। इसके बाद एक फिल्म आने वाली स्टारडम, शाहरुख खान के बेटे आर्यन जो है अपना डायरेक्टोरियल डेब्यू करने वाले हैं और स्टारडम नाम की एक वेब सीरीज बना रहे हैं जिसमें लॉर्ड बॉबी देओल जो है वो भी नजर आ रहे हैं। लेकिन ये तो उनकी फिल्मों की बात हुई। क्या आप इस बात को जानते हैं कि बॉबी देओल का करियर 28 साल का रहा और 28 साल के करियर में बॉबी देओल कभी भी एक भी ब्लॉकबस्टर फिल्म का हिस्सा नहीं बने। ये पहली फिल्म थी। ऑलमोस्ट 45 फिल्में उन्होंने की हैं, लेकिन इतने लंबे करियर में ज्यादातर फिल्में जो थी उनकी फ्लॉप थी। अब ये पहली ब्लॉकबस्टर है जिसने 950 करोड़ रुपए कमाए हैं। इससे पहले उनकी 6 फिल्में ऐसी थी जो हिट हुई थी, जिसमें बरसात, गुप्त, सोल्जर, बादल, यमला पगला दीवाना और हाउसफुल सीजन फोर। 28 साल में उन्होंने 28 ऐसी फिल्में दी जो डिजास्टर रही है, उनकी फ्लॉप फिल्में रही हैं, एक से बढ़कर एक, और ज्यादातर फिल्मों में उनको डिसअपॉइंटमेंट का सामना करना पड़ा। यहां तक कि उनकी पहली फिल्म जो है वो 22 साल की उम्र में शूट की गई थी और 26 साल की उम्र में रिलीज हुई थी। तो बॉबी देओल ने अपने करियर में तमाम उतार चढ़ाव देखे हैं, लेकिन फिलहाल बॉबी देओल अपना जन्मदिन मना रहे हैं और काफी लोग उनके पास पहुंच रहे हैं। बॉबी ने भी कहा कि भगवान महान है, भगवान दयालु है, ऐसा लग रहा है कि यार मेरी लाइफ को बदल दिया है। मैं परेशान था, डिप्रेस था, सैड था, लेकिन अब सब कुछ बदल रहा है। उस 15 मिनट के किरदार ने मेरी जिंदगी में सब कुछ बदल दिया। पैसे आ रहे हैं, फिल्में आ रही हैं, नाम आ रहा है और अब एनिमल 2 में उनका किरदार भी आ रहा है। एनिमल में अबरार हक का किरदार निभाया था। फिल्म में बॉबी की एक सीन की काफी सराहना हुई थी, जिसमें अपने भाई की मौत सुनने के बाद वो रो पड़ते हैं और खबर देने वाले शख्स का कत्ल करते हैं। बॉबी ने सीन को लेकर कहा था कि जब ये सीन आया तो मैंने अपने भाई को इमेजिन किया था और कहा कि इमोशन लाने के लिए मैंने इमेजिन कर लिया कि सनी देओल के साथ कुछ हो गया। उसके बाद जो इमोशन निकले वो सब कुछ मेरे सच, सच्चे थे और इसी तरह से मैं अपनी एक्टिंग को बेहतर कराता हूं। हालांकि बॉबी ये मानते हैं कि आश्रम वेब सीरीज ने उनकी जिंदगी को बदला और एनिमल ने उस को टॉप पर ले गया। फिलहाल बॉबी देओल काफी खुश हैं, एक्साइटेड हैं, इमोशनल हैं और अपने बर्थडे पर तमाम फैंस का शुक्रिया अदा कह रहे हैं। कह रहे हैं कि आप सभी इसी तरह से प्यार देते रहिए, क्योंकि अब वो वो काम करना चाहते हैं जो अब तक इंतजार कर रहे थे। बॉबी ये मानते हैं कि फिल्म एनिमल में उनके किरदार को मरता देख उनकी मॉम काफी सैड थी। आ, उन्होंने कहा कि ऐसी फिल्में मत किया कर, लेकिन अब वो समझ रही हैं और मैं इस बात को लेकर भी खुश हूं कि हो सकता है मेरा एनिमल 2 में, एनिमल पार्क में फिल्म में एक नया सीन आए जिसको देखकर शायद मेरी मॉम को लगे कि वाह ये तो मेरा बेटा है। हालांकि आपको ये भी स्टोरी हम बता दें कि बॉबी देओल को ये फिल्म उनके बुरे दौर में मिली थी। बॉबी देओल जब खराब दौर में गुजर रहे थे तो परेशान होकर दाढ़ी बड़ी रख ली थी और तब एक सेलिब्रिटी क्रिकेट लीग चल रही थी, उस दौरान ही उन्होंने ये तमाम चीजें देखी और उसके बाद अपनी दाढ़ी बढ़ा ली। उस वक्त, उस बर्बादी के दिनों में उनके इस लुक को देखकर शायद संदीप वांगा रेड्डी ने उन्हें पसंद किया था और कई सालों बाद कहा कि अगर आप ये वाला लुक बनाएंगे तो फिर आपको मैं कास्ट कर लूंगा। और बॉबी इसको लेकर भी कहते हैं कि कई बार बेकारी के दिन काम आते हैं और इसी तरह से मुझे एनिमल मिल गए। खैर, बॉबी देओल को लेकर हमारा सवाल आपसे कि बॉबी देओल को 15 मिनट के रोल के लिए इतनी पॉपुलैरिटी क्यों मिली? आपको क्या लगता है कि सडनली बॉबी देओल को लेकर इतना ज्यादा प्यार क्यों मिलने लगा? क्या ये बदलाव आश्रम की वजह से था, वेब सीरीज की वजह से था, ओटीटी आने की वजह से था, या फिर एक इमोशनल कनेक्शन? वैसे देओल परिवार के लिए पिछला साल अच्छा था, हम उन्हें शुभकामनाएं देते हैं कि ये साल भी उनका अच्छा हो। आपके लिए बॉबी देओल की फेवरेट मेमोरी कौन सी है, हमें जरूर बताएगा। बाकी आप ऐसी खबरों के लिए जुड़े रहिएगा हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत।